बजट 2023 टैक्स पेयर, निवेशक, कारोबारी, जानिए बजट में किसके लिए कितना Gain and Pain. वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने मंगलवार को लोकसभा में देश का बजट पेश कर दिया। सरकार का मानना है कि ये बजट अगले 25 वर्षों के भारत के आर्थिक विकास और विस्तार की नींव रखेगा। वित्त मंत्री ने अपने बजट भाषण में तमाम बड़े ऐलान किए, लेकिन संसद जिस ऐलान के बाद तालियों को शोर से गूंज उठा तो वो था उनका इनकम टैक्स में छूट। जैसे वित्त मंत्री ने ऐलान किया कि नए टैक्स रिजीम के तहत 7 लाख रुपए तक की इनकम टैक्स फ्री हो जाएगी, लोकसभा में मौजूद सांसद मेज जोरदार अंदाज में थपथपाने लगे और पूरा सदन गूंज उठा। लेकिन टैक्स पेयर से लेकर निवेशकों तक को मिली तमाम राहत के बावजूद कुछ ऐसे दर्द जिनका जिक्र जरूरी है। नई टैक्स व्यवस्था के तहत टैक्स छूट की सीमा 7 लाख रुपए कर दी गई है। नए टैक्स रिजीम में स्टैंडर्ड डिडक्शन को भी शामिल किया गया है। न्यू टैक्स रिजीम के तहत सरचार्ज को 37% से घटाकर 25% कर दिया गया है। सबसे अधिक सरचार्ज 42.7% से कम होकर 39% पर आ गया है। प्राइवेट नौकरी करने वालों के लिए रिटायरमेंट पर लीव एनकैशमेंट पर छूट की लिमिट को बढ़ाकर 25 लाख किया गया है। पहले टैक्स छूट की सीमा 3 लाख रुपए थी, जिसे 2002 में आखिरी बार तय किया गया था। अगर स्क्रूटनी असेसमेंट या रीअसेसमेंट किसी अन्य वर्ष के लिए पेंडिंग रहेगा तो इनकम टैक्स रिफंड को एक साल के लिए रोक दिया जा सकता है। इनकम टैक्स विभाग हर साल बड़ी संख्या में टैक्स पेयर्स, वेतनभोगी व्यक्तियों और व्यवसायियों को यह स्क्रूटनी नोटिस भेजता है। गोल्ड का ई गोल्ड में रिसिप्ट में कन्वर्जन इसके विपरीत कैपिटल गेन को अट्रैक्ट नहीं करेगा। वरिष्ठ नागरिक बचत योजना के लिए बिना पेन वाले लोगों के लिए ईपीएफ निकासी पर टीडीएस 30% से घटाकर 20% कर दिया गया है। वरिष्ठ नागरिकों के लिए मंथली इनकम अकाउंट पर डिपॉजिट लिमिट को 15 लाख रुपए बढ़ाकर 30 लाख रुपए कर दिया गया है। महिलाओं के लिए 7.5% की ब्याज दर के साथ महिला सम्मान बचत पत्र स्कीम का ऐलान किया। इसमें 2 लाख रुपए तक की राशि जमा की जा सकती है। घर खरीदने पर कैपिटल गेन छूट को अब 10 करोड़ रुपए पर सीमित कर दिया गया है। 1 अप्रैल 2023 को या उसके बाद जारी की गई पॉलिसियों के लिए कुल प्रीमियम 5 लाख रुपए से अधिक होने पर जीवन बीमा पॉलिसियों से इनकम टैक्सेबल होगी। बीमित व्यक्ति की मृत्यु पर उसके परिवार को मिलने वाली रकम पर टैक्स छूट रहेगी। बिजनेसमैन के दर्द सीएसआर ऑब्लिगेशन पर कंपनियों द्वारा भुगतान किए गए जीएसटी के लिए इनपुट टैक्स क्रेडिट प्रतिबंधित कर दिए गए हैं। इसके अलावा सप्लायर को भुगतान के बाद एमएसएमई को किए गए भुगतान पर किए गए खर्च के लिए कटौती की अनुमति दी जाएगी।